कि जलो देखो यहां पर हमने क्या किया कि यह सबसे पहले हां पर हम लोग ने एक फंक्शन को डिकलेयर कर लिया क्या है इन्ट स्क्वेर और उसके बाद में फंक्शन में लोग बाते हैं उसके बाद हम लोग आते हैं कि यहां पर हमने सबसे पहले हम लोग ने विरीवल देख्रे कीया ठीक है यह साइड नाम का हमने क्या किया एक वेरीवल देखलेयर कि एक इसका बाद यहां पर हम लोग ने एक परिंटेश लगा के मैसेज़ प्रिंट के एंटर दर लेंथ हृँव टासाइड इनपोट ले लिया है हमारे पास इनपूट आ चुका है हमारे पास इनपूट आ चुका रहे हैं अब क्या रहें गये हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे स्क्वाइर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है तो साइड को हम लोग दो बार मल्टिप्लाई करतेंगे ठीक है मल्टिप्लाई किये और उस वैल्यू को हम लोग रिटर्न कर दिए रिटर्न कौन सा वैल्यू हो रहा है यहां पर कौन सी वैल्यू रिटर्न हो रही है अगर हम लोग दो बर करेंगे क्योंकि हम लोग करेंगे तो भी हम लो को फेल्यू मिलेगी सिक न! यहां रिटर्ण टाइप हमने क्या लिखा लोट लिख लिए हैं ठीक है फिर उसके बाद आते हैं हम लोग में फंक्षन में सबसे पहला statement क्या गुइंग तो कॉल किये हम लोग स्क्वाइर को कॉल किये तो कंट्रोल कहां पर चले जाएगा लोड्ट स्क्वाइर जो डेफिनेशन वहाँ पर चले जाएगा ठीक है सबसे पहले एक वेरिबल डिक्लियर होगा फिर उसके बाद एक message print होगा यहां पर enter the length of the side in meters ठीक है फिर यहां से हम लोग input ले लेंगे input ले लिए फिर उसके बाद दोनो साइट को हम लोग multiply कर देंगे ठीक है साइड multiply by side ठीक है और यहां से जो value मिलेगी उसको हम लोग return कर रहे हैं बिटर्म करने के बाद हम लोग को value यहां से स्क्विएर जो है एक value रिटन करे ठीक है और उसको हम लोग कहां परश्टो कर रहे हैं area क्या है विरी बाल सिके किस टाइप का ब्रिद लोग स्वमने क्या नहीं है?